हलो दोस्तों मैं सवरों मलीक आप से विका टोपी के स्टेड़ में स्वागत करता हूँ दोस्तों रेलिवेग गुरूप D के लिए जो मैंने रीजिनिंग का क्रेस कोर्स बनाया पंदरा वीडियो का उसकी पांची भी वीडियो है वहाँ से जाके आप टेलिग्राम को जोईन करके भी पीडियाप डाउनलोड कर सकते हैं और जो दोस्त अब तक चैनल के साथ में नहीं जुड़ा है तो नीचे रेड कलका बटन आपको दिखाए दे रहागा वाली अनलोगी एक होता आपका नंबर वाली अनलोगी एक होता आपका अलफबेट वाली अनलोगी और सभी तरीके के तीन चार तीन चार कोशन में लेका हूँ तो सभी कवर करने वाले हम इस वीडियो में तो आप वीडियो को पूरा एंड तक देखेगा और हो सके तो यार लाइक शेर कर दिया करें कुछ नहीं जाता है मैं आपके लिए हमेशा यह ऐसी इतनी सारी वीडियो बना चुका हूँ और आप लाइक शेर बहुत कम करते हैं तो चलिए स्टार्ट कर लेते हैं आज की वीडियो को यहापे परसन आगरतिया में दे रखा है कि अगर यह गोला यह है और उसमें उपर को इस तरीके से था नेक्स्ट वाले गोले में यह इस तरीके से हो गया है तो आपको समझ में आगे होगा किस तरीके किस में सीरीज चल रही है नेक्स्ट वाले में बताइए अगर यह इस तरीके का है तो यहां पे क्या आएगा ठीक है वो आपको बताना है मैं आपको option दिखा देता हूँ चार option इस तरीके से अब यहाँ पे हमें क्या देखना है सबसे पहले आपको क्या देखना है आपको देखना है कि इसमें कौन सा इन चारों में से कौन कौन सा आंसर नहीं हो सकता जो बिल्कुल भी आंसर नहीं हो सकता है अगर यहाँ पे देखा जाए इसका जो direction थी sign की इस डीयेक् credible तो इसका इसका टोगे इसका सब्सक्राइब के लिए उसका निव्हीं ऑने के ङोदरा उच्छान से आपया लगा इस पर नीचे उपर को गया अगर यहां पर देखा Radio यहां पर नीचे वाला कॉंसेप्ट इन्हीं तो इसका मतलब तो यहाँ पे सीधा ही होगा तो इसमें right answer यह हो जाएगा ठीक है पहला question था अभी पूरी वीडियो देखेगा तो दीरे दीरे सब गुछ समझ में आ जाएगे यह तो easy था question वैसे ठीक है चलिए next question पे चलते है next आपका question है person आकर्तियों में आपका दे रखा है कि एक डंडा है उसके ओपर एक arrow का चिन है इस direction में ठीक है फिर एक डंडा है उसका arrow जो चल गया हो दूसरी direction में यानि कि इसका इधर को था इसका इधर को गया तो आप समझ गयोंगे कि next वाले में क्या होने वाला है तो एक तो इसमें change है एक इसमें change है बाकी में तो इसमें ही नहीं और इसमें उसी direction में है तो यह दोनों गलत हो जाएंगे फिर यह क्यों नहीं हो सकता इसमें आपका पीछे जो छोटा सा गोला है इसमें यह नहीं है तो इसमें यह भी है पूरा का पूरा वैसे तो change नहीं है ना तो यह right answer हो जाएगा तो देखे आपको समझ में आ गया होगा जो image वाली analogy होती है वो कितनी simple होती है और आप इसको कर सकते हैं ठीक है चलिए और देख लेते एक दो question फिर चलते है next type पे next आपका question है एक बर इसको खुद से try करेगा question number 3 है आप इसको try जरूर करिएगा person आकरती में आपे दे रखा है एक आपका box था उसमें फिर आपको क्या कर दिया गया है चार line ए खैस दी गई है तो बिलकुट same इसमें भी वोई करना है आपको उसी तरीके से line ए 4 ही होनी चाहिए उससे जादर नहीं होनी चाहिए इस तरीके साब कर बन जाएगा तो देख लिजए next question देख लिते हैं अब इस question को देख लिजे question number 4 है I think है न हाँ 4 question है इसका answer बताईएगा आप मुझे person आकरती दे रखे यहां पे कुछ इस तरीके से दा पूरा गोला था उसको आदा कर दिया गया है और आदे को करके फिर इसको प्लट के रख दिया गया है ठीक है न तो इसको भी अगर हम आदा करेंगा और प्लट के रखेंगे तो क्या होगा आपका देखे आदा तो वैसका वैसे ही रहेगा, फिर पलट के रखने के बाद ही में कुछ ये ऐसा हो जाया यानि की इसकी directions ही कुछ ऐसी हो जाएगी, तो देख लिजिए direction किसकी ऐसी है, ठीक है बाइ ये तो बिलकुल नहीं हो सकता, ये तो बिलकुल वैसे का अठा देता हूँ, जैसे यह option नहीं हुआ, यह नहीं हुआ, यह नहीं हुआ, यह अठा दे, तो right answer खुद ही निकल के आजाएगा, कुछ सोचने की जरूरती नहीं है, तो आपको भी कुछ इसी तरीके से question को करना है, ठीक है, चलिए, next question पर चलते हैं, तो चलिए, next question देख लेते हैं, यह question number 5 है, आप इसको try करके देखेगा, और right answer बतेगा, जरूरी सका comment box में, यहाँ पर देखे, क्या दे रखा है, यहाँ पर क्या देखनी की जरूरत है आपको, गोला था, बिल्कुल blank था, इसमें कितने line दे रखे, बस वो count कर लीजे, एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आठ, इसमें 8 है, तो इसमें भी 80 होनी चाहिए, एक, दो, दो 4, दो 6, और दो 80, मतलब इस तरीके से कुछ होना चाहिए, तो आप देख सकते हैं, अब इनमें कौन से में, ये नहीं होगा, ये नहीं होगा, ठीक है, ये भी नहीं होगा, तो right answer आपका C हो जाएगा, तो कितना आसानी से आप इन सभी question को कर सकते हैं, ठीक है न, आसा करता हूँ कि आपको इस सभी question समझ में आ रहे होंगे, चलिए, next question अब चलते हैं, ये type आपके हो चुके है, खतम, यहीं पे सारे आकरती वाले जितने भी question से analogy में, वो सब कुछ अभी मैं आपको कवर करा चुक हूँ, बीच बीच में और लेके होंगा, जो भी interesting सा कोई question होगा, वो भी मैं आपको बीच बीच में लेके आता रहूँगा, अभी आज की वीडियो में, यहीं पे आ करती वाले तो होगे, next चलते हैं, next type देखते हैं, कौन चा है, चलिए, number वाली analogy देख लेते हैं, next question आपका जो ये है, ये question number 6, I think, ठीक है, आप इसका answer दे सकते हैं, बहुत ही आसान है, और यहाँ पे पूछा है कि 7 को अगर 52 से relate किया जाए, तो 11 को किस से किया जाएगा, तो option आपके सामने हैं, सभी आप try करके देखिए, यहाँ पे जो है, देखिए, 7 का square अगर हम करेंगे, तो कितना होता है भई, 49 होता है, ठीक है, 49 में plus 1 कर दे, तो 50 बन जाएगा, तो इसी तरीके से आपको ये करना है, 11 का square कितना होगा, 121 हो जाएगा, और plus 1 करेंगे, तो क्या हो जाएगा, 122, तो 122 is the right answer, option here, right answer हो जाएगा, ठीक है, बहुत ही आसान है, कोई hard नहीं है, ठीक है, चलिए, next question को देखे, try करके, question number 7 को, try करिए, एक बर सभी बच्चे, तो आसा करता हूँ कि आपने try कर लिया होगा, देखिए, यहाँ पे क्या चल रहा है, 12 को अगर 36 लिखा जाते है, तो कितना हो जाएगा, तो यह तो भई, 1 बचेगा, ठीक है, तो right answer इसका मतलब 2 हो जाएगा, तो इस तरीके की बहुत सारे analogy के आपके number analogy से questions आते हैं, next question देख लिजे एक बार, यह वाला आपका question number 8, try करिए एक बर question number 8, और जल्दी से answer भी करते हैं, comment box में, ठीक है, देखे question number 8 में क्या है, बहुत ही simple है यह भी, 2 का यहाँ पे cube क्या गया है, 2 का cube करेंगे तो कितना हो जाएगा, 8 हो जाएगा सीधा सीधा, तो 3 का cube करेंगे वो कितना हो जाएगा भई, 27 हो जाएगा, तो right answer भी हो जाएगा, तो आसा करता हूँ कि आप समझ गये होंगे, अब तो इस तरीके question कैसे करने हैं, और बहुत ही आसान आपके exam में आने वाले, कोई hard नहीं आने वाले, group D के exam में, बहुत ही easy paper आएगा, आपका reasoning का तो देख लेना आप, और सारे question बन जाएगे, बस थोड़ा सा time management की problem रह सकती है, क्योंकि question जो आने वाले हों mix आने वाले है, जहां तक मुझे पता है अभी तक, कि आपको पहला math का दे दिया, फिर reasoning का दे दिया, फिर आपको current का दे दिया, फिर science का दे दिया, कुछ इस तरीके से questions आपके आएगे, तो time management की problem हो सकती है, तो आपको न अपनी थोड़ी preparation, मतलब अभी separately नहीं, practice set खरीद के लिए ये, किसी भी, मतलब कोई सी भी उसके, उथर के, तो आप उनसे try जरूर करिएगा, क्योंकि mix question की try करेंगे, तो तभी आपकी थोड़ी practice बन पाएगी, ठीक है, चलिए, next चलते हैं, चलिए, अब next start करते है, alphabet analogy वाले question, इन question से भी आपके जरूर question आते हैं, ठीक है, देखे अगर आपके question आ सकते हैं, मैं भी बता देता हैं, तो जो पहला मैंने बता हैं, आपका image वाले question वो, गरती वाले, उनसे तो एक question पका आने वाला देख लेना आप, और अगर दूसरा आया, तो आपका number वाला भी आ सकते हैं, इसके chance ज़्यादा है, ठीक है, जो आपका alphabet वाली जो analogy है, उनके chance ज़्यादा होते हैं, तो आप try करिएगा, यह तो बहुत ही simple सा question लिया है, मैंने basic सर्थ सबसे पहले, एक पर try करिएगा, और यह को साथ question number 9 हो गया है, 9 का right answer बताइए, देखिए, यहाँ पर क्या चल रहा है, यहाँ पर plus 1 किया गया है, ए में plus 1 किया गया है, तो B हो गया है, ठीक है, फिर B को वैसा का वैसे रखका, B को next कर दिया C, ठीक है, तो इसका मतलब क्या हुआ, भई A का B से क्या relation है, plus 1 का, और B इसका relation क्या है, 0 का, यहाँ कि B को B रखका, फिर C रखकर दिया, तो यहाँ पर C और D रखका है, फिर next क्या होगा, D और E रख देंगे, यानि कि D को D रखेंगे, फिर next आप एक बढ़ा देंगे, तो D is the right answer, यह तो बहुत ही simple सा question था, और आसा करते हों कि आपने इसका right answer, सभी ने कर दिया होगा, comment box में, चलिए, next question देख लेते हैं, next question number 10 है, और इसको try करिएगा, सभी बहुत ही आसा question है, और इस type का question मतलब आ सकता है, ठीक है, अगर आपके exam में question आता है, तो इस level तक का question आ सकता है, देख लीजे आप, तो यहाँ पर क्या चल रहा है, बहुत ही आसान है question, देखें, यहाँ पर जो first है, उसको तो last में रख जिया गया है, जो middle में है, उसको middle में, और जो last में था, उसको पहले पर रख जिया गया है, तो समझ गया होंगे, A को last में, फिर B को बीच में ही, और C को यहाँ पर, अगर आब इसको रखें हम इसी तरीके से, D को रख देंगे last में, फिर E को रखेंगे, बीच में ही, और F को रख देंगे हम, शुरू में, ठीक है, तो यह क्या हो जाएगा आपका, F, E, और D is the right answer, देख लिए जो option कौन सा है, F, D, तो F, हाँ, F, E, D, D is the right answer, तो आशा करता हूँ कि, बहुत ही आसान है यह भी, देखें, सारे के सारे question, जितने भी मैंने लिए हैं, इन में जायतर question आपके, जो पहले पूछे जा चुके हैं, तो आप देख सकते हैं, कि किस तरीके की question सा, आपके एक्जाम में पहले आए हैं, तो यहाँ पे, कि बहुत ही आसान है, M से next N होगा, N O हो जाएगा, O से next आएगा P, यानि कि बिल्कुर सीधा सीधा है M N O P, फिर P को बिल्कुल वैसे का वैसे रख जियागा है, और P से Q, Q से R, और R से S, ठीक है, फिर next यहाँ पे, इसका मतलब आप समझ गी क्या सीरी चली है, तो E से F, F से G, और G से H, next क्या होगा, H से स्टार्ट होगा, H, I, और J, और K, H, I, J, K आपका राइट आंसर हो जाएगा, यानि कि आपका, option A इस दिरा राइट आंसर, ठीक है, तो बहुत ही easy सा question था यह तो, चलिए फिर, next question देख लेते हैं, next आपका question number 12 है, इसको देख लीजे एक बार, question number 12 का क्या राइट आंसर होगा, देखे हापे बोला गया है, मुंदरा, डोलर, वजन, next क्या होगा, ठीक है अगर मैं यहापे बात करू, तो मुंदरा का एक रूप है डोलर भी, ठीक है, मुंदरा का एक रूप है डोलर, और वजन का क्या हो जाएगा, वजन का आपका हो जाएगा pound, ठीक है भई, वजन का क्या हो जाएगा, पांड हो जाएगा, से अगर जैसे मरत्तू होगी तो अमरत से क्या बोलते हैं आपने भी सुना होगा हमेसा अमर हो जाते हैं अगर अमरत पी ले तो अमर हो जाएंगे जीवन कमाई पाप से तो को रिलेशन नहीं बन सकता तो C इसका राइट आंसर होगा आसा करता हूँ कि आपको समझ में आया होगा जहर मरत्तू, अमरत, अमर अमरता से रिलेट हो जाएगा ठीक है भई question number 13 था 14, 15 का जल्दी से एक बार कमेंट में आंसर दीजे फिर मैं साथ साथ में इनको कराऊँगा एक आपको बीच में वीडियो को रोकने का टाइम देता हूँ तो यहाँ पर next question जो है सहारा, रेगिस्थान तो जैसे सहारा जो एक रेगिस्थान है उसी तरीके से Mount Everest आपका क्या हो जागा Mount Everest एक परवत है तो यह परवत से रिलेट कर जाएगा, देखे जो एनलोगी वाला चैप्टर है, वो बिल्कुल भी हाड नहीं हम बोल सकते हैं, एनलोगी वाला चैप्टर आपका थोड़ा सा आपका जो memory base depend करते है कि आपको कुछ चीजे पता होगी, ठीक है, तो उसी तरीके से relate कर जाती है, कहीं बार आपका को next question है, जासूस जानकरी, तो जासूस जानकर देता है, पतरकार क्या देगा, पतरकार हमेशा समचार देता है, आपने भी देखा है, तो यह बहुत ही simple सा होता है, और इसी level के आपके question आएंगे exam में, क्योंकि ये सारे question थे आपके, जो group D के पहले बहुत सारे exam में, group D के में पूछे जा चुके है, ALP technician से भी मैंने कुछ questions लिए है, जो अभी अभी exam हुआ है आपका, उसके भी कुछ question है, तो इसी तरीके का exam आपका आने वाला है, और आसा करता हूँ कि आपकी preparation अच्छी चल रही होगी, मैं आपके continuously video upload कर रहा हूँ, आप please, आपसे request है कि like share करते रहा करे, यही मेरे लिए सब कुछ है, ठीक है और pdf लेने के लिए मैं आपको बताता हूँ, telegram download कर लिजे, ठीक है, pdf लेने के लिए telegram download कर लिजे, timing note कर लिजे, देखिए आपको जो सभी timing मैं बता चुक हूँ, पहले भी reasoning का और math का, math का, आपका 2-3 है reasoning का 9-10 है pm, ठीक है, और रात को 11 बजे live test चलता है, telegram app जो आता है उसको download करके, वहाँ पे topic study search करेंगे, तो वहाँ पे आपको उसको join कर लेना, और बहुत सारी जो PDFs मैंने upload की है, वहाँ पे और आगे भी करता रहोंगा, वो सभी आप वहाँ से download कर सकते तो आशा करता हूँ कि आज की वीडियो देखे छोटी बनी है, बर जितनी भी है आशा करता हूँ कि आपको समझ में आ गई होगी वीडियो कर समझ में आई है, और आपको सब कुछ पसंद आया है, जो भी मैंने थोड़ा भी समझा है आपको, तो प्लीज वीडियो को लाइक सेर कर दीजेगा आपने सभी दोस्तों को साथ सेर करिएगा वीडियो को देखे लें बोद बोद धिने वाद आपका दिन सुबो